तो प्यारे विद्यार्थियों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। प्यारे विद्यार्थियों, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कक्षा 10वीं वार्षिक परीक्षा हेतु विज्ञान विषय का क्वेश्चन पेपर या प्रश्न पत्र। तो वीडियो शुरू करें उससे पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी दबा लें, जिससे कि आप सबको हमारे द्वारा अपलोड होने वाले वीडियो बराबर मिलते रहे। तो प्यारे विद्यार्थियों, आज के इस वीडियो में हम पूरा प्रश्न पत्र देखने वाले हैं कक्षा 10वीं विज्ञान विषय का। तो वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी दबा लें। उम्मीद है दोस्तों कि आप सभी की वार्षिक परीक्षाओं की तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी और आपने सभी कुछ अच्छे से याद कर लिया होगा। और दोस्तों इसी क्रम में आज हम विज्ञान विषय का प्रश्न पत्र भी समझ लेते हैं कि किस प्रकार का आपका प्रश्न पत्र आने वाला है। तो चलिएगा इस वीडियो को शुरू करते हैं। पर आप सबसे पहले मैंने जो कल वीडियो डाले थे IMP question के ऊपर, जिसमें मैंने आपको अध्याय 1 से लेके 5 तक के पूरे महत्वपूर्ण प्रश्न कवर करवाए थे, तो आप उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा, जिससे कि आपकी वार्षिक परीक्षाओं की तैयारी अच्छे से हो सके। और नेक्स्ट वीडियो भी आपको जल्द ही मिलने वाला है। तो चलिएगा दोस्तों, आज के इस वीडियो में पूरा हम समझ लेते हैं, क्योंकि विज्ञान विषय आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि आगे से आप सभी में कई बच्चे ऐसे होंगे जो कि विज्ञान के क्षेत्र में अपना करियर बनाना चाहेंगे। तो आप सभी के लिए विज्ञान बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो आप सभी लोग ये कोशिश करें कि विज्ञान विषय में आपके पूरे अच्छे अंक आए, जिससे कि आप सभी अपने सपनों को साकार कर सकें। तो आज पूरा हम विज्ञान विषय का पेपर जानेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि आपका पेपर कैसा आएगा, क्या सारी चीज़ें इसमें से आपसे पूछी जाएंगी। वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा दोस्तों, जिससे कि आपको पूरा पेपर समझ में आ सके। कई विद्यार्थी ऐसे होते हैं कि जो सिर्फ 1 या 2 मिनट ही वीडियो को देखकर उसको स्किप करके निकल जाते हैं। तो इससे क्या होता है दोस्तों कि आपको पूरा पेपर समझ में नहीं आ पाता है और आप उसको अच्छे से समझ में नहीं पाते हो। तो इसलिए प्लीज़ आप सभी से रिक्वेस्ट है कि पूरा वीडियो देखकर जरूर जाइएगा, जिससे कि आपको पूरा वीडियो समझ में आ सके। तो चलिएगा दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि आपका क्वेश्चन पेपर कैसा होगा, क्या सारे प्रश्न ऐसे हैं दोस्तों जो कि आपसे परीक्षाओं में पूछे जाने वाले हैं। तो चलिएगा दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि आपका पेपर कैसा आएगा।
तो प्यारे विद्यार्थियों, क्या आपको भी पढ़ाई को लेकर डाउट है? तो बिल्कुल मत घबराओ, इसका सॉल्यूशन है डाउटनट ऐप पर। जिस भी सवाल में आपको डाउट है उसका फोटो खींचो, क्रॉप करो और 5 सेकंड में उसका वीडियो सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा, वो भी बिल्कुल फ्री में। अब आप पूछ सकते हो अपने अनलिमिटेड सवाल कहीं भी कभी भी, चाहे आपका सवाल छठी से लेकर 12वीं तक का हो या IIT, JEE या नीट का हो या फिर CBSE, UP, Bihar, Rajasthan या अदर स्टेट बोर्ड का हो, कोई भी सवाल हो, physics, chemistry, maths, biology, science, आपके सभी सवालों के जवाब है डाउटनट ऐप पर। डाउटनट पर चल रही है 9वीं से लेकर 12वीं IIT, JEE और नीट के बच्चों के लिए ऑनलाइन क्लास, जिसका हिस्सा बनकर देश के सभी राज्यों के बच्चे लेकर आए हैं नंबर 1 रैंक। तो आज ही डाउनलोड करो डाउटनट ऐप, अपने सभी डाउट भगाओ और टॉप रैंक ले आओ।
सबसे पहले अगर देखा जाए दोस्तों तो आप यहाँ से देख सकते हो, सही विकल्प चुनकर लिखिए। सही विकल्प आपसे 1 गुणा 8 अंकों में पूछे जाने वाले हैं। तो चलिएगा 1 बाय 1 करके इसको समझ लेते हैं और देख लेते हैं कि कौन कौन से आपके सही विकल्प हैं। तो चलिएगा, सबसे पहले अगर देखा जाए तो पहला सही विकल्प दिया गया है, कोई विलयन अंडे के पिसे हुए कवच से अभिक्रिया करके एक गैस उत्पन्न करता है।
और आगे लिखा गया है दोस्तों कि इस प्रकार से आपको ये बताना है कि करके एक गैस उत्पन्न करता है जो चूने के पानी को दूधिया कर देती है, इस विलयन में क्या होगा। तो दोस्तों आपको ये बताना है कि इस विलयन में क्या होगा। तो चलिएगा दोस्तों जानते हैं कि इस विलयन में क्या होगा। दोस्तों इसका राइट आंसर आ जाएगा बी वाला, HCl। तो HCl हम लोग उसमें होगा, आप पूरा इसको देख के जाइएगा। आगे देखते हैं, लोहे के फ्राइंग पैन को जंग से बचाने के लिए निम्न में से कौन सी विधि उपयुक्त है। तो क्वेश्चन नंबर 2 जो दिया गया है इसका सी वाला राइट आंसर हो जाएगा, इसके ऊपर आपको चिन्ह लगा लेना है। और आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 3 दिया गया है, भोजन नली के किस भाग में भोजन का पूर्ण पाचन हो जाता है। तो क्वेश्चन नंबर 3 जो है इसका डी वाला राइट आंसर हो जाएगा, क्षुद्रांश, इसके ऊपर आपको चिन्ह लगा लेना है। तो चलिएगा आगे बढ़ते हैं और आगे के क्वेश्चन और उनके आंसर भी समझ लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो अगला क्वेश्चन ये यहाँ पर दिया गया है, मस्तिष्क उत्तरदायी है। क्वेश्चन नंबर 4 जो दिया गया है इसका डी वाला राइट आंसर हो जाएगा, सोचने के लिए, हृदय स्पंदन के लिए, शरीर संतुलन बनाए रखने के लिए या इन सभी के लिए। आगे बात करते हैं पराग कोश होते हैं। पराग कोश क्या होते हैं दोस्तों ये आपको बताना है। तो इसका जो पाँचवें का राइट आंसर होगा वो आ जाएगा परागकण, इसके ऊपर आपको चिन्ह लगा लेना है। अगला देखते हैं दोस्तों, अगला दिया गया है विद्युत धारा का एसआई मात्रक है। विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या होता है ये आपको बताना है। तो छठे नंबर का जो क्वेश्चन है इसमें आ जाएगा आपको एम्पियर, एम्पियर इस जगह पर आपको लिख के आना है। तो चलिएगा आप आगे बढ़ते हैं। तो आगे आप देख पा रहे हो दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 7 दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 7 में अगर देखा जाए तो यहाँ पर लिखा है किसी प्रोटॉन का निम्न में से कौन सा गुण किसी चुंबकीय क्षेत्र में मुक्त गति करते हुए समय परिवर्तित हो जाता है। यहाँ एक से अधिक उत्तर भी संभव है। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 7 का यहाँ पर आ जाएगा सी एवं डी, यानी कि एक तो ये और ये। तो देखिएगा यहाँ पर पहली बार ऐसा हो रहा है कि जब एक ही प्रश्न के दो उत्तर हुए हैं, क्योंकि यहाँ पर उसने स्पष्ट लिख दिया था कि यहाँ पर एक से उत्तर भी ज़्यादा संभव है। तो ये आपको लिख देना है। अगला देखते हैं निम्नलिखित में कौन सा मानव रचित परितंत्र है। तो क्वेश्चन नंबर 8 जो दिया गया है इसका आपको बी वाला लिख लेना है, खेल। तो ये जो है खेत, ये मानव रचित तंत्र है, इसके ऊपर आपको लिख लेना है, क्योंकि पोखर, झील, जंगल ये सभी दो है प्रकृति ने प्रदान की है, पर खेत जो है इंसानों ने बनाया है, इसलिए ये इसका आंसर हो जाएगा। तो चलिएगा आप आगे बढ़ते हैं। तो प्यारे विद्यार्थियों अगला दिया गया है रिक्त स्थानों को भरिए। ये आपसे 1 गुणा 8 अंकों में पूछा जाएगा कि रिक्त स्थान क्या है। तो दोस्तों इनके उत्तर भी हम देख लेते हैं। यहाँ पर लिखा है अधातुएं प्राय विद्युत की होती है। क्या होती है? अधातुएं विद्युत की क्या होती है? इसमें आ जाएगा कुचालक। आपको इसमें क्या लिख लेना है? कुचालक आपको इसमें लिख लेना है। अगला देखते हैं आवर्त सारणी में क्षैतिज पंक्तियाँ कहलाती है। तो आवर्त सारणी में क्षैतिज पंक्तियाँ जो होती है वो आवर्त कहलाती है। क्या कहलाती है? आवर्त। अगला देखते हैं मनुष्य में परिसंचरण होता है। तो मनुष्य में परिसंचरण कैसा होता है? वो होता है दोहरा। कैसा परिसंचरण होता है? दोहरा। अगला देखते हैं आकस्मिक पर्यावरण संवेदना की तुरंत प्रतिक्रिया कहलाती है।
तो क्वेश्चन नंबर 4 जो दिया गया है इसमें आपको भर लेना प्रतिवर्ती। क्या भर लेना? प्रतिवर्ती क्रिया। इसमें आपको प्रतिवर्ती लिख लेना है। अगला देख लेते हैं। अगला यहाँ पर दिया गया है एक कोशिकीय जीवों में जनन होता है। तो ये जो क्वेश्चन नंबर 5 दिया गया है यहाँ पर आप देख सकते हो एक कोशिकीय जीवों में कैसा जनन होता है, तो इसमें होता है लैंगिक जनन। कैसा? लैंगिक। इसमें आपको ये लिख लेना है। अगला देखते हैं, किसी तार का प्रतिरोध उसके परिच्छेद से होता है। तो क्वेश्चन नंबर 7 जो दिया गया है इसमें आ जाएगा व्युत्क्रमानुपाती। क्या आ जाएगा? व्युत्क्रमानुपाती। ये इसमें आपको लिख लेना है। यहाँ पर ध्यान रहे कि इस जगह पर आपको ये मात्रा बड़ी वाली चढ़ानी है, व्युत्क्रमानुपाती इसमें आ जाएगा। अगला देखते हैं। तो अगला यहाँ पर दिया गया है छठे नंबर का जो दिया गया है यहाँ पर आप हमने देख लिया है। सातवां देखते हैं। तो यहाँ पर सातवां देख सकते हो, चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं वक्र की होती है। तो इसमें आपको लिख लेना बंद। किस वक्र की होती है? बंद वक्र की होती है। अगला देखते हैं सातवें नंबर का, नहीं आठवें नंबर का दिया गया है, कोयला एवं पेट्रोलियम का प्रकृति में भंडार बहुत है। कैसा है दोस्तों? तो कोयला और पेट्रोलियम सीमित मात्रा में भंडार है इनके। कितने? सीमित मात्रा में। तो आपको इसमें सीमित लिख लेना है। चलिएगा अब आगे बढ़ते हैं। तो आगे दोस्तों आपसे क्वेश्चन नंबर 3 में जो रिक्त स्थान जोड़ी मिलान आपसे पूछा जाएगा। आप यहाँ से जोड़ी मिलान देख सकते हो, दिया गया है स्तंभ आ और स्तंभ बा का जोड़ी मिलान कीजिए। जोड़ी मिलान भी आपसे 8 अंकों में पूछा जाएगा। तो चलिएगा जोड़ी मिलान को समझ लेते हैं। तो पहला जो दिया गया है इसकी जोड़ी आपको बी से मिला लेनी है, यानी कि पहले की जोड़ी आपकी बी से मिल जाएगी। और जो दूसरा दिया गया है इसकी जोड़ी आपकी सी से मिल जाएगी। अगला देखते हैं, तीसरा दिया गया है इसकी जोड़ी एफ से मिल जाएगी। अगला देखते हैं तीसरे के बाद में चौथे की जोड़ी दोस्तों आपकी जी से मिल जाएगी। तो जी से आपको चौथे वाले की जोड़ी मिला लेनी है, ये दिया गया है। और पांचवे की अगर जोड़ी देखी जाए तो इसकी जोड़ी एच वाले से मिल जाएगी। तो इस प्रकार से आपको ये जोड़ी मिलान कर लेनी है। तो इसकी जोड़ी इससे मिल जाएगी एच वाले से। अगला देखते हैं पांचवे के बाद में छठे की बात की जाए तो छठे की जोड़ी ई वाले से मिल जाएगी, इसकी जोड़ी आपको ई से मिला लेनी है। अगला देखते हैं छठे के बाद में सातवां दिया गया है, सातवें की जोड़ी आपको ए से मिला लेनी है, ये सातवां हो जाएगा। अगला देखते हैं आठवां, आठवें की जोड़ी जो है आपको डी से मिला लेनी है, यानी कि आठवें की जोड़ी आपकी किससे मिल जाएगी, डी किधर गया, द्विफोकसी लेंस। तो इस प्रकार से ये आपका जोड़ी मिलान हो चुका है। चलिएगा दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आगे के प्रश्न भी समझ लेते हैं। तो यहाँ से आप देख सकते हो क्वेश्चन नंबर 4 में एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर आपसे पूछे गए हैं। तो ये भी आपसे 8 अंकों में पूछे जाएंगे, इनको पूरी तरह से आप देख सकते हो। तो चलिएगा इनके उत्तर भी हम देख लेते हैं। पहला वाला दिया गया है, उस पदार्थ का नाम बताइए जो क्लोरीन से अभिक्रिया करके विरंजक चूर्ण बनाता है। तो इसका नाम आ जाएगा बुझा हुआ चूना। आपको क्या लिख लेना है इस जगह पर, बुझा हुआ चूना। तो इस जगह पर आपको लिख लेना बुझा हुआ चूना। अगला देखते हैं, दो विलयनों को मिलाने पर एक अविलेय पदार्थ बनता है, उस अभिक्रिया को क्या कहते हैं? तो ध्यान से देख लीजिएगा दोस्तों, दो विलयनों को मिलाने पर एक अविलेय पदार्थ बनता है, उस अभिक्रिया को क्या कहते हैं, ये आपको बताना है। तो क्वेश्चन नंबर 2 जो है इसमें आपको लिख लेना अवक्षेपण। क्या लिख लेना? अवक्षेपण कहते हैं उसको। क्या कहते हैं? अवक्षेपण, ये आपको इसमें लिख लेना है। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर 3 यहाँ पर दिया गया है, जो धातुएं कठोर सतह से टकराने पर ध्वनि उत्पन्न करती है उन्हें क्या कहते हैं? तो इनको कहते हैं ध्वनिक धातुएं। क्या कहते हैं? ध्वनिक। तो ये इसमें आपको लिख लेना है। अगला बढ़ते हैं, जब कोई तत्व प्रकृति में विभिन्न रूपों में पाया जाता है तो इस गुण को क्या कहते हैं? तो क्वेश्चन नंबर 4 जो दिया गया है इसमें आपको लिख लेना है अपरूपता। क्या लिख लेना? अपरूपता, ये आपको इसमें लिख लेना है। चलिएगा आप आगे बढ़ते हैं, तो अगला देख लेते हैं। अपरूपता के बाद में क्वेश्चन नंबर 5 दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 5 में वायु की अनुपस्थिति में होने वाला श्वसन क्या कहलाता है? तो ये कहलाता अवायवीय श्वसन। क्या लिख लोगे आप इसमें? अवायवीय श्वसन। तो ये इसमें आपको लिख लेना है अवायवीय श्वसन। अगला आगे बढ़ते हैं, तो अगला दिया गया है लार आना, उल्टी आना, रक्तचाप आदि अनैच्छिक क्रियाएं मस्तिष्क के किस भाग द्वारा नियंत्रित होती है? तो ये वाला जो दिया गया है क्वेश्चन नंबर 6, इसका राइट आंसर हो जाएगा पश्च मस्तिष्क के मेडुला द्वारा। क्या जाएगा? पश्च मस्तिष्क के मेडुला के द्वारा ये होती है। तो ये आपको लिख लेना है पश्च मस्तिष्क। तो इस प्रकार से आपको इसमें लिख लेना पश्च मस्तिष्क के मेडुला के द्वारा, मेडुला के द्वारा, ये आपको इसमें लिख लेना है। अगला देखते हैं, तो अगला यहाँ पर दिया गया है क्वेश्चन नंबर 7, आप देख सकते हो, किसी जीव के उस प्रक्रम का नाम लिखिए जो उसकी समष्टि की वृद्धि में सहायता करता है। तो क्वेश्चन नंबर 7 जो दिया गया है इसमें आपको क्या लिखना है, इस जगह पर आपको लिख लेना है जनन। क्या लिख लेना है? जनन, ये आपको इसमें लिख लेना है। अगला देखते हैं, चुंबक के ध्रुवों के पास क्षेत्र रेखाएं कैसी होती है? तो चुंबक के ध्रुवों के पास क्षेत्र रेखाएं सघन होती है। कैसी होती है? सघन, ये आपको इसमें लिख लेना है। तो चलिएगा आप आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ से देख सकते हो क्वेश्चन नंबर 5 में जो क्वेश्चन दिया गया है, आप सभी लोग इनको अच्छे से तैयार जरूर कर लेंगे। बिल्कुल आपसे यही क्वेश्चन परीक्षाओं में पूछे जाने वाले हैं, तो आप सभी लोग इनको बराबर नोट करते चले दोस्तों। जल्द ही आपको पूरे पेपर का सॉल्यूशन वाला वीडियो भी मेरे द्वारा अपलोड कर दिया जाएगा, तो आप उसको ज़रूर देख लीजिएगा। तो जब जाइलम और फ्लोएम में पदार्थों का वहन कैसे होता है, इसके अलावा ये क्वेश्चन दिए गए हैं।
तो आप सभी लोग इन क्वेश्चन को बराबर देखते चलेंगे और इनको नोट भी करते चलेंगे। उसी के नीचे कुछ क्वेश्चन ये दिए गए हैं, आप लोग इनको भी देखें और इनको बराबर नोट करते चलें। दोस्तों आप पूरा का पूरा ये क्वेश्चन पेपर देख सकते हो, पूरा का पूरा आप इस प्रकार से पूरा वीडियो जरूर देखिएगा। इसके नीचे भी कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं, आप लोग इनको भी अच्छे से नोट कर लीजिएगा। यहाँ से आप देख सकते हो, अग्रिम सूर्योदय विलंबित सूर्योदय की घटना को समझाइए, निकट दृष्टि दोष क्या है, इस दोष से उत्पन्न होने के कारण लिखिए, निम्नलिखित को परिभाषित कीजिए, चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के गुण लिखिए, सोलर कुकर का नामांकित चित्र आपको बनाना है। इसके नीचे कुछ क्वेश्चन ये दिए गए हैं, तो आप सभी लोग इनको भी अच्छे से याद कर लेंगे, जिससे कि आपकी तैयारियां बहुत ही अच्छे से हो सके। दोस्तों तो पूरा आप ये देख सकते हो, इस प्रकार का क्वेश्चन पेपर आपको परीक्षाओं में देखने को मिल सकता है। पूरा आप यहाँ से देख सकते हो, इस प्रकार का क्वेश्चन पेपर आपकी परीक्षाओं में आपको पूरा देखने को मिल सकता है। तो आप पूरी तैयारी कीजिएगा दोस्तों इसकी इस प्रकार से, जिससे कि आपको ये अच्छे से याद हो जाए। तो दोस्तों आपकी जानकारी के लिए अंत में मैं आपको बता देना चाहता हूं कि एक मॉडल क्वेश्चन पेपर है दोस्तों। हो सकता है कि आपको परीक्षाओं में ऐसा कैसे भी देखने को मिल जाए या इसमें से कुछ प्रश्न देखने को मिले, पर मैं तो ये कहूँगा कि आप अपनी तैयारी दोस्तों मेरे द्वारा जो वीडियो बताए गए हैं, यानी कि जो मैंने IMP question बताए हैं उनके आधार पर करें। और इस वीडियो के एंड में आपको एक एंड स्क्रीन नज़र आ रही होगी, आप उनके ऊपर भी क्लिक करके प्रत्येक चैप्टर को आसानी से समझ सकते हो। तो दोस्तों इसी के साथ में मैं आप सभी को विज्ञान विषय के लिए शुभकामनाएं देता हूं कि आपका विज्ञान विषय का पेपर बहुत ही अच्छा जाए। इसी के साथ में मैं इस वीडियो से विदा लेता हूं। नमस्कार।